बच्चों में होने वाला पेट दर्द, क्या ये appendicitis है? बच्चों में appendix क्यों होता है? इसके लक्षन क्या है? इसका इलाज क्या है? और क्या इसका इलाज करने के बाद हम नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं? आईए जानते हैं! नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर आदित्य कुलकरणी, गेस्ट्रो सर्जन और गेस्ट्रो कैंसर स्पेशलिस्ट और आज हम बात करेंगे एक बहुत कॉमन बीमारी के बारे में जो ज्यादा तर बच्चों में देखी जाती है इसका नाम है appendicitis appendix हमारे पेट में राइट साइड की तरफ निशले हिस्से में स्थित होता है ये हमारे small intestine और large intestine के junction पे आने वाला एक छोटा ओर्गन है जिसकी length दो सेंटीमेटर से लेके 20 सेंटीमेटर तक हो सकती है appendix में होने वाला infection और inflammation इसे कहा जाता है appendicitis और बच्चों में पाये जाने वाले सबसे common surgical problems में से ये एक है appendicitis पात साल से लेके 20 साल तक की उमर में सबसे जादा commonly पाये जाता है और 10 साल से लेके 20 साल की उमर के बच्चों में इसकी सबसे जादा risk है appendicitis होने के कई कारण हो सकते हैं इसमें से एक important कारण ये है कि खाने में आने वाले कुछ bacteria या viruses या फिर parasites याने के germs और जन्त का appendix की तरफ जाना और उसका infection होना उसका एक दूसरा important कारण ये भी हो सकता है कि appendix का जो lumen है याने कि उसके अंदर की जो lining है इसका blockage होना जब appendix के lining में blockage होता है तो इसमें होने वाले juices ये बाहर नहीं पढ़ सकते हैं और इसका blockage की वज़े से इसमें swelling और inflammation हो सकता है अगर ये swelling और inflammation जादा बढ़ जाए तो इसके blood supply को भी खत्रा हो सकता है और terminal stage में जाके appendix burst होने का खत्रा हो सकता है इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि इसे early stage में recognize करके इसके उपर medical treatment की जाए तो क्या लक्षण है जिससे हम जान सकते हैं कि पेट का होने वाला दर्ब appendicitis है early science of appendicitis अगर हम देखे तो एक feeling of malaise और unwellness जिसे की हम लोग lethargy के सकते हैं low grade fever और nausea या फिर vomiting ये appendicitis के कुछ early signs and symptoms है आगे जाकर पेट में दर्ध होना appendix से होने वाला पेट का दर्ध शुरुवाती stage में umbilicus याने की नाभी और belly button के पास में स्थित होता है ये एक mild से लेके moderate pain होता है बट जैसे जैसे time progress होता है ये pain body के right side के नीचे की तरफ migrate होता है इसे हम right iliac fossa और right lower quadrant का pain कहते हैं ये pain persistent होता है याने की ये continuous कुछ मात्रा में रहता है अगर body को jerky moments जैसे की road से two wheeler पे जाना और speed bump का आना या फिर staircase climbing के दोरा ये pain बर्सन हो सकता है इसके अलावा constipation या diarrhea दोनों में से एक हो सकता है ज्यादातर commonly ये देखा गया है कि appendix में diarrhea का होना ज्यादा common है याने की loose motion तो हलकी ये severe loose motion ना होके सिर्फ एक या दो बार कुछ loose tools ज्यादा common होते हैं हमने जाने appendix के कुछ लक्षण पर appendix के लक्षण होने पे इसे diagnose कैसे किया जाए अगर आप doctor के पास जाते हैं तो वो आपको CBC याने की complete blood count जो एक blood test है इसकी सला दे सकते हैं complete blood count में अगर आपकी सफेद पेशी याने के white blood cells 11,000 से जादा है तो ये एक लक्षण हो सकता है कि appendix में infection है या appendicitis है दूसरा जो common investigation appendix के diagnosis में किया जाता है इसे हम ultrasound या sonography के नाम से जाते हैं ये एक OPD basis पे investigation है जो radiologist के यहां किया जाता है इसके लिए आपको radiologist के पास खाली पेट जाना होगा वो आपके पेट के scan करके ये बता पाएंगे कि क्या appendix में swelling याने कि infection और inflammation है और अगर ये है तो appendix की size कितनी बड़ी हो गई है medical science में appendix का 6 mm से जादा बड़ा होना ये से appendicitis का एक लक्षण माना जाता है स्टेडियोलोजिस्ट ये भी बता पाएंगे कि appendix से related कुछ complication याने कि appendix का burst होना ये हुआ है या नहीं appendix से related lymph nodes याने कि सफेद पेशी की छोटी छोटी ग्रंथिया ये enlarged है या नहीं तो ये सारे चीजे हमें सोनोग्राफी से पता चल सकती है कुछ केसे में अगर सोनोग्राफी से डाइगनोसिस नहीं बन पा रहा है तो सिटी स्कैन की सला दी जा सकती है हाला कि बच्चों में सिटी स्कैन को युजवली अवाइड किया जाता है विकाज इससे रेडियेशन की मात्रा ज्यादा होती है तो अपेंडिक्स जब डाइगनोस होता है तो इसकी इनिशियल याने की शुरुवाती मैनेजमेंट में हम पेशन्ट को निल बाय माउथ याने के खाली पेट रखते हैं और इन्हें आईवी अंटिबाटिक्स याने के सलाइन से दिये जाने वाले अंटिबाटिक्स की ज़रूरत नहीं होती है बट यह सिर्फ तभी पॉसिबल है जब अर्ली स्टेज में किया जाए जबकि अपेंडिसाइटिस माइल हो अगर अपेंडिसाइटिस मॉडरेट तो सीवीर स्टेज में है तो इसकी ट्रीटमेंट है सर्जिकल रिमॉवल अफ दी अपेंडिक्स जिससे हम लोग अपेंडिसेक्टोमी के नाम से जानते हैं अपेंडिसेक्टोमी दो तरीके से की जा सकती है या तो उपन सर्ज ज़री से या फिर लैप्रोस्कोपिक सर्जरी से In today's day, laparoscopic appendix ectomy is more than 99% of the surgeries done for appendix. Open surgery तब प्रिफर की जाती है, जब laparoscopy अवेलेबल ना हो या फिर पेशन्ट की condition ज़्यादा सीवियर हो जिससे की वो laparoscopy को टॉलरेट ना कर सके. जब हम लोगों को appendicitis के लिए appendix को remove करवाने की सला देते हैं, तो एक बहुत common question यह आता है कि क्या हम appendix को निकालने के बाद normal life जी सकते हैं, क्या बॉडी का एक organ निकालने से हमारे digestion पे कोई affect होगा, या क्या हम normal खाना खा पाएंगे, या normal activities कर पाएंगे. तो येस, all of this is definitely possible. अपेंडिक्स को निकालने से, बॉडी के digestion में या normal activities करने में कोई भी problem नहीं आएगा. Appendix removal surgery एक बहुत safe surgery है और इसमें serious complications की risk almost less than 5% है. तो आप बेजी जग appendicitis के लिए treatment ले सकते हैं, without fearing the risk of any severe complications. अगर appendix से related, आपको कोई भी information चाहिए या आपको कोई भी salah चाहिए, तो आप हमें लिख सकते हैं, या आप हमें email कर सकते हैं, नीचे दिये गए email ID और नमबर पर. Thank you very much. झाल झाल